Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग फार्मास्यूटिक्स का चैप्टर नंबर वन का लेक्चर नंबर फोर, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं BRITISH PHARMACOPEIA. तो अगर ये लेक्चर आप लोग देख रहे हो तो फार्माकोपिया टर्म, जो उसको मैंने लास्ट लेक्चर में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, फार्माकोपिया क्या होती है, ठीक है, और साथ साथ में इंडियन फार्माकोपिया को लेकर के हमने कुछ बातें करी थी। तो आओ अब देखते हैं हम लोग क्या है यहाँ पर। तो BRITISH PHARMACOPEIA यहाँ पे भी कोई खास चीज नहीं है, फार्माकोपिया है तो चीजें वही रहेंगी इसके अंदर सारी, कुछ डेट्स हैं खास, कब क्या चीज आई, उसमें क्या चीज कोई खास थी, बस। तो कहीं ना कहीं ये पार्ट हमारा रटने वाला है, याद करने वाला। फार्माकोपिया वही सारी चीजें होंगी, ठीक है। जनरल डेफिनेशन हम लोग पहले कर चुके हैं क्या होता है फार्माकोपिया। तो आओ देख लें फटाफट कि यहां पर फार्माकोपिया का क्या रोल रहेगा हमारे पास। तो देखते हैं क्या बोल रहा है ये, the British Pharmacopoeia is published on behalf of the health minister. ठीक है, किसके बिहाफ से पब्लिश किया जाता है? Health minister of the United Kingdom on the recommendation of the commission on human medicine. तो ये चीज हो गई एक याद करने वाली, कौन पब्लिश करवाता है, किसके बिहाफ से पब्लिश होती है, क्लियर है। इन द ईयर 1864, ये एक इंपॉर्टेंट आ गया क्वेश्चन तुम्हारा एमसीक्यू पर्पज से, किस साल में पहला पब्लिकेशन रिलीज हुआ था? तो 1864 में the BP was published by combining the three old reputed pharmacopoeia. कुछ पुरानी तीन फार्माकोपिया थी, कौन कौन सी थी वो, आओ देखें जरा। तो पहली थी फार्माकोपिया लंदनाइस, ठीक है, then दूसरी थी हमारे पास Edinburgh pharmacopoeia, then Dublin pharmacopoeia. इन तीनों को ये डेट भले याद ना रहे, ये तीन फार्माकोपिया को मिला करके हमारे पास क्या हुआ, BRITISH PHARMACOPEIA को रिलीज किया गया, ठीक है। अब कुछ खास घटनाएं देखें कब क्या घटा था। तो फर्स्ट हमको पता है, ये तो याद रखना ही रखना है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, इसमें क्या हुआ था, form by combining the three pharmacopoeia, तीन को मिलाकर के बना था। Content had been arranged alphabetically, alphabetically लगाए गए थे। इसके दो पार्ट थे, मैट्रिया मेडिका और प्रिपरेशन एंड कंपाउंड, है ना, एक तरह से कह सकते हैं आगे इंडेक्स टाइप का था, प्लांट के बारे में बातें थी, और आगे प्रिपरेशन ऑफ कंपाउंड, कैसे उसको हम प्रिपेयर करेंगे। फिर उसके बाद लगातार आती रही 67, 85, 98 और 1914, यानी कि 64 के बाद 67 ये सब आते रहे। A gap in revision belated the next edition of BP, revision नहीं हो पाया था, जिसकी वजह से क्या हुआ, नेक्स्ट एडिशन लगभग 1914 में आया जाकर के, रिवीजन हुआ तब कहीं जाकर के क्या हुआ, 1914 में इसका अगला वो आया, एडिशन आया। नाउ 1932 रेंज ऑफ डायग्नोस्टिक, अब ये क्यों इंपॉर्टेंट हो गया, यहां पर एक चीज एक्स्ट्रा आई और वो चीज एक्स्ट्रा क्या थी, और वो चीज एक्स्ट्रा थी हमारे पास, डायग्नोस्टिक मटेरियल इंक्लूडेड, डायग्नोज करने वाले, जिससे हम डायग्नोज करते हैं डिजीज को, वो मटेरियल, वो दवाइयाँ यहाँ पर इंक्लूड की गई। Inclusion of standards and test for antitoxins and insulin, ये दो चीजें यहाँ पर ऐड की गई। तो फिर बता रहा हूं मैं, सारी चीजें देखो फार्माकोपिया सारे सेम होते हैं, लेकिन दो तीन टाइप, तीन टाइप की फार्माकोपिया जो हमें पढ़नी है, समझनी है, उनमें कुछ डेट्स हैं और किस डेट में उसके अंदर क्या खास घटना घटी है वो हमें याद रखना है। 1948 में जो आई सेवंथ एडिशन, उसमें क्या हुआ, generic names were provided for substance. Generic name, generic name क्या होता है, जैसे कि मैं तुम लोगों से बोलूं कि मेरे, हमारे पास पैरासीटामोल तो सबने खाई होगी, लेकिन किसके नाम से खाई होगी? मार्केट जाओगे तो बोलोगे कालपोल दे दो या डोलो दे दो, है ना, इस तरह से नाम बोलते हो। ये ब्रांड नेम हो गए। जेनरिक नेम क्या हो गया, पैरासीटामोल। उसके अंदर जो मेन दवाई है, कंटेंट है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जेनरिक नेम। ठीक है, है सबके अंदर पैरासीटामोल। ठीक है, तो पैरासीट ये generic name were provided for substance newly introduced into the medicine. ठीक है, ये एक चीज आई यहां पर। डिसइंटीग्रेशन टेस्ट, डिसइंटीग्रेशन टेस्ट क्या होता है बच्चों, दवाई जब जाएगी पेट के अंदर तो घुलेगी, घुलने में कितना समय लेती है, सही से घुल रही है कि नहीं घुल रही है, ये सब चेक किया जाता है। ठीक है, अभी हमारे कोर्स में डिटेल में नहीं है, तो ये सब चीजें क्या होती हैं, चेक किया जाता है। तो disintegration test for tablets and sterilization method, किस तरीके से हम किसी चीज को स्टेरिलाइज करेंगे, कीटाणु रहित करेंगे, ठीक है, जर्म से फ्री करेंगे, वर एक्सपेंडेड, फिर उनको एक थोड़ा सा और नया रूप दिया गया। New monograph related to sex hormones and penicillins were included. नए मोनोग्राफ, अब मोनोग्राफ का मतलब समझते हो क्या होता है, ठीक है ना, नए मोनोग्राफ जो कि सेक्स हार्मोन और पेनिसिलिन से रिलेटेड थे उनको इंट्रोड्यूस किया गया। देन एट्थ एडिशन 1953 में, in this edition titles of drug were and preparation were in English instead of Latin, यानी कि लैटिन से हटा करके सारे टाइटल किसमें कर दिए गए, इंग्लिश में। Abbreviated Latin titles was retained as synonym, उसके एब्रीवेटेड फॉर्म, जो लैटिन की एब्रीवेटेड, एब्रीवेटेड फॉर्म थी सिनोनिम के तौर पे, उसके पर्यायवाची की फॉर्म में वहां रखा गया उसको, लेकिन मेन सारी हेडिंग किसमें कर दी गई, इंग्लिश में। Capsule constituted as a new group of formulation, यहां पर कैप्सूल का इंट्रोडक्शन हो जाता है एक नए फॉर्मुलेशन के रूप में। 58 में क्या होता है, नाइन्थ एडिशन आ गया। 160 new monographs, spectrophotometry analysis and inclusion of tranquilizing drug, ये सारी चीजें आ गई यहां पर। 160 नए मोनोग्राफ डाले गए, स्पेक्ट्रोफोटोमेट्रिक एनालिसिस हुई और ट्रैंक्विलाइजिंग ड्रग्स। ट्रैंक्विलाइजिंग ड्रग्स कौन से होती हैं, जो दिमाग को शांत कर दें, बेहोश कर दें या एकदम आपको क्या कर दें, जैसे नशे में हो जाता है, नशे में आने के बाद दिमाग शांत हो जाता है, तो ट्रैंक्विलाइजिंग जो आपको नशा कर दे एक तरह से। टेंथ एडिशन आया 1963 में, ठीक है। इन अब थर्टींथ आया 1980 में। यह इस बीच में कुछ घटनाएं घटी हैं। देखो 1970 में medicine order was passed which defines the duties of the British Pharmacopoeia Commission.
BPC British Pharmacopoeia Commission का रोल डिसाइड हुआ कब? 1970 में। फिर क्या हुआ, उसने थर्टींथ एडिशन पब्लिश किया, was the first pharmacopoeia which prepared as per the provisions mentioned under Medicine Act. तो ये एक इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो थर्टींथ एडिशन था वो मेडिसिन एक्ट के तहत रिलीज किया गया था। तो दो तो पक्का याद रखने हैं, पहली डेट ये वाली, ठीक है, और दूसरी डेट ये वाली। आगे आते हैं, फिर उसके बाद एडिशन ना करके इस तरह से रिलीज होना स्टार्ट हुआ, बीपी 2007, बीपी 2008, ठीक है ना। एडिशन वाला टर्म कहीं ना कहीं यहाँ पर थोड़ा सा पीछे रह गया और इस तरीके से टर्म्स स्टार्ट हुए कि 2007 में जो बीपी रिलीज हुई, तो 2007 में जो रिलीज हुई है उसमें monograph has been introduced for material specifically used in preparation of traditional Chinese medicine. जो ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन में जो सब्सटेंस यूज होते थे उनके मोनोग्राफ यहां पर ऐड किए गए 2007 वाले में। Term prolonged release has been replace the term slow, है ना। प्रोलॉन्ग्ड रिलीज क्या होता है, तुमने कुछ दवाइयां देखी होंगी जिसके ऊपर लिखा होगा सस्टेन्ड रिलीज या प्रोलॉन्ग्ड रिलीज। वो दवाइयां कैसी होती है बच्चों, कुछ ऐसी होती हैं जब खा लोगे तो वो दवाई थोड़ी थोड़ी हर एक घंटे में एक ग्राम, हर एक घंटे में दो ग्राम, कुछ खास अमाउंट हर एक घंटे में रिलीज करती रहती है। यानी कि हम उसको कहते हैं स्लो है ये, क्योंकि हमें पूरा दिन के लिए वो दवाई चाहिए होती है, 24 घंटे ताकि शरीर के अंदर उसकी मात्रा बनी रहे। तो वो स्लो टर्म को हटा करके यहां पर क्या टर्म लगा दिया गया अब से, प्रोलॉन्ग्ड रिलीज। प्रोलॉन्ग मतलब लंबा, ठीक है। And the term gastro resistant has been replaced with enteric coated in number of monograph. जो गैस्ट्रो रेजिस्टेंट मतलब, गैस्ट्रो मतलब जो पेट और रेजिस्टेंट मतलब पेट के अंदर जाने के बाद जिस दवाई पर असर ना हो, है ना। पेट का जो पीएच होता है, पेट में पीएच होता है, पता ना पेट का पीएच कितना होता है, 1.8 के आसपास पीएच ऑफ स्टमक। ये क्या करता है, दवाइयों को गला देता है, गला देता है मतलब इन द सेंस एक तरह से कई बार खराब कर देता है, तोड़ देता है, उन्हें बर्बाद कर देता है। पढ़ेंगे इसको हम कोलोजी में पढ़ेंगे, समझेंगे इसे, ठीक है। तो पीएच कई बार क्या होती है, मेडिसिन को खराब कर देता है, तो या फिर इसको यूं पूरा खराब नहीं करेगा तो काफी हद तक उसे खराब कर देता है, ठीक है। तो उनके ऊपर एक खास तरह की कोटिंग करी जाती है जिससे कि एसिड का अटैक उसके ऊपर ना हो और फाइनली जो दवाई है वो इंटेस्टाइन में जाए और वहां जाकर के डिसॉल्व हो। सिंपल कॉन्सेप्ट को अभी ऐसे समझो। तो ऐसी दवाइयों को अब क्या बोला गया, एंटरिक कोटेड, ठीक है ना। किससे रिप्लेस किया गया, एंटरिक कोटेड नाम से इसे रिप्लेस किया गया। अब 2008 की बात करें, इट कंटेन अप्रोक्सीमेटली 3100 मोनोग्राफ, लगभग 3100 मोनोग्राफ, यानी कह सकते हो लगभग 3100 दवाइयां आ चुकी थी, ठीक है, of for substance preparations and article used in practice, है ना। 3100 मोनोग्राफ्स ऑफ सब्सटेंस प्रिपरेशन, उनकी, उनकी प्रिपरेशन को लेकर के या जिनकी प्रैक्टिस की जानी दवाइयों को या सब्सटेंस को लेकर के 3100 डाल दिए गए। बीपी 2007-2009 वर गिवन इन 6 वॉल्यूम। 2007 से 2009 ये 6 वॉल्यूम में आते थे। Volume 1 to volume 6, volume 1 and 2 contain medicinal substance. 1 और 2 में क्या मौजूद होता था, मेडिकल सब्सटेंस के बारे में बातें होती थी। Volume 2 contain formulated प्रिपरेशन, कौन सी प्रिपरेशन को फॉर्मुलेशन करना है, ब्लड रिलेटेड प्रोडक्ट हुआ करते थे वॉल्यूम 2 में, थर्ड में है। इम्यूनोलॉजिकल यानी कि जो हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता वाले जो द-, प्रोडक्ट है, सब्सटेंस है, उनके बारे में जिक्र होगा। रेडियो फार्मास्यूटिकल के बारे में जिक्र होगा या प्रिपरेशन के बारे में, सर्जिकल मटेरियल जिससे सर्जरी वगैरह होती है, ऑपरेशन वगैरह होती है, एंड होम्योपैथिक प्रिपरेशन के बारे में जिक्र होगा किसमें, वॉल्यूम 3 में। Volume 4 contain supplementary chapters I R spectra, उसके अंदर ये सब चीजें मौजूद होंगी। 5 के अंदर वेटनरी, जो जानवरों को दवाइयां दी जाती हैं, और 6 के अंदर सीडी रोम वर्जन होता था, सीडी डाल करके आप उसको, है ना, सीडी डाल दी, पूरी किताब का समरी आप आराम से देख पा रहे हो लैपटॉप पे। बात समझ में आ रही है नाउ 2010, 2010 की बात करें तो TSO, the stationery office on behalf of British Pharmacopoeia, British Pharmacopoeia के बिहाफ पर टीएसओ ने आ, क्या किया, part of the medicine and health care product regulatory agency publish the British Pharmacopoeia 2010। तो यहाँ पे नाम ध्यान रखना, TSO on behalf of the British Pharmacopoeia, British Pharmacopoeia के बिहाफ पर, ठीक है, टीएसओ ने क्या किया, part of the medicine and health care product regulatory agency, ठीक है, पब्लिश, इन्होंने क्या किया, पब्लिश किया द BRITISH PHARMACOPOEIA BP 2010। ओहो, ओके, तो इन्होंने क्या किया, बीपी 2010 को पब्लिश कर दिया। क्लियर है, बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये इसका शो-, देखो फुल फॉर्म देखो क्या है, M H R A, medicine and health care product regulatory agency, ठीक है ना। तो इसको ध्यान रखना है, फुल, ये फुल फॉर्म वगैरह होते हैं, शॉर्ट फॉर्म जो आते हैं, ये कई बार 1 मार्क्स वाले क्वेश्चन में पूछ लिए जाते हैं। बात क्लियर है, समझ में आ रही है, ठीक है ना। तो टीएसओ एक स्टेशनरी ऑफिस था, ठीक है, जिसने behalf of British Pharmacopoeia secretariat, जो कि पार्ट है किसका, medicine and health product regulatory agency का, उसके बिहाफ से पब्लिश किया BRITISH PHARMACOPOEIA 2010। आगे आते हैं, it is used in almost 100 countries, ये लगभग 100 कंट्रीज में इस्तेमाल होती है पूरी दुनिया में। Remains an essential reference for any individual और organisation working within pharmaceutical research and development, manufacturing and testing across the globe, ठीक है ना। ये एक रेफरेंस है ना, रिमेन्स एन इसेंशियल रेफरेंस, एक बहुत जरूरी रेफरेंस के तौर पे कि अगर मैं कोई चीज बना रहा हूं तो किससे तुलना करूं कि हाँ ऐसी बननी चाहिए, ठीक है ना। मैं एक दवाई बना रहा हूं कि ये दवाई के अंदर ये सब चीजें होनी चाहिए और इतना इतना होना चाहिए, किससे तुलना करेंगे, BRITISH PHARMACOPOEIA से तुलना की जाएगी, ठीक है ना। कई सारी कंट्रीज उसको मानती है, ठीक है। रेफरेंस फॉर एनी इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशनल वर्किंग, कोई अगर सिंगल अपना काम कर रहा है या कोई पूरी ऑर्गेनाइजेशन कोई दवाई वगैरह बनाने का काम कर रहा है, विद इन फार्मास्यूटिकल रिसर्च, कहीं पे फार्मास्यूटिकल रिसर्च हो रही है, डेवलपमेंट हो रहा है, मैन्युफैक्चर हो रही है या टेस्टिंग हो रही है पूरी दुनिया में अक्रॉस द ग्लोब, तो वहाँ पर एक रेफरेंस के तौर पे BRITISH PHARMACOPEIA को रखा जाता है, देखा जाता है। It include 40 monograph for formulated preparation. Preparation को फॉर्मुलेट करने के लिए 40 मोनोग्राफ थे जो नए आए थे, ठीक है, न्यू है, इंक्लूडिंग वेटनरी, इसके अंदर वेटनरी जानवरों वाले भी इंक्लूड की गई थी दवाइयाँ, and additional standards for widely used unlicensed formulation, ठीक है ना, जो अनलाइसेंस्ड फॉर्मुलेशन था उनके भी बारे में यहाँ पर इनका जिक्र हो रखा था। आगे आते हैं BP 2013। The BP 2013 include 6 volume printed edition including the BP veterinary 2013। इसके अंदर भी 6 वॉल्यूम थे, वेटनरी वाला भी इसके अंदर इंक्लूड था। 41 न्यू मोनोग्राफ आए थे, 40 न्यू यूरोपियन फार्माकोपिया मोनोग्राफ को भी इंक्लूड कर दिया गया था। 619 अमेंडेड मोनोग्राफ, अमेंड का मतलब बता चुका हूँ मैं, किसी चीज के अंदर करेक्शन करके कोई चीज डाली जाती है तो अमेंड कहा जाता है उसे। 6 new and 1 amended infrared reference spectra, बेटा ये टेक्निक्स होती हैं, ठीक है, ये नाम है टेक्निक का, तो ये अभी यहाँ डिटेल में हम लोग नहीं जाएँगे, केवल नाम याद रखना आईआरएस, ठीक है ना। तो इंफ्रारेड रेफरेंस स्पेक्ट्रा 6 न्यू और 1 अमेंडेड किए गए थे। फिर 2014 आ जाए अगर, तो 2014 एडिशन इंक्लूड ऑलमोस्ट 3500 मोनोग्राफ, अब तक इसके अंदर टोटल 3500 मोनोग्राफ इंक्लूड हो चुके थे, which are legally enforced by the human medicine regulation, जो कि कानून के तौर पे, अ, लागू किए जाते थे। किसके through? Human medicine regulation act के तहत ये इन्फोर्स किए जाते थे, लागू किए जाते थे। The BP 2014 package comprise 5 volume of the British Pharmacopoeia 2014 and a single volume of British Pharmacopoeia Veterinary. 5 थे BRITISH PHARMACOPEIA, ठीक है, और एक उसके अंदर किसका होता था? वेटनरी वाला होता था, यानी कि जानवरों वाला होता था, ठीक है। Along with fully searchable CD ROM, CD ROM होती थी, डालो कंप्यूटर में देख लो सब कुछ, एंड ऑनलाइन एक्सेस। अब यहाँ पर ऑनलाइन एक्सेस भी आ गया था, आप लॉगिन करेंगे तो पूरी फार्माकोपिया खुल के आपके सामने आ जाएगी, to provide you with the flexible resources, ताकि आप हर तरीके से कहीं पे भी बैठे हो, मान लो बुक नहीं है, सीडी रोम नहीं है, कहीं बैठे हो, जरूरत पड़ गई तो डाला कंप्यूटर पे, खट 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 लॉगिन किया और फार्माकोपिया खुल के सामने आ गई, ठीक है। इट कंटेन, इसके अंदर क्या था, 40 न्यू मोनोग्राफ्स आ गए थे, 272 अमेंडेड मोनोग्राफ आ गए थे, 3 न्यू सप्लीमेंट्री चैप्टर्स आ गए थे। सप्लीमेंट्री बता चुका हूँ मैं, ठीक है ना, लास्ट लेक्चर में मैंने 2 वर्ड बताए थे जो कि इंपॉर्टेंट थे, एक सप्लीमेंट्री और एक एडेंडम, ठीक है ना। तो लेक्चर को जब भी देखो सीक्वेंस में देखो, कैसे देखो, सीक्वेंस में। 4 न्यू वेटनरी मोनोग्राफ ऐड किए गए थे, 1 new BP veterinary supplementary chapter इसके अंदर डाला गया था। बीपी 2016 की बात करें अगर हम लोग, इसके अंदर अब तक 4000 है ना, पीछे देखो कितने थे 3500, इसमें कितने आ गए थे 4000 मोनोग्राफ, 37 नए ऐड किए गए थे।
आगे आते हैं 142 अमेंडेड मोनोग्राफ थे, 1 new BP appendix for DNA identification of herbs, है ना। हर्ब्स की, हर्ब क्या होते हैं, जो प्लांट पौधे होते हैं धनिया धनिया की तरह, ठीक है, उनका एक डीएनए आइडेंटिफिकेशन का अपेंडिक्स डाला गया था। All European pharmacopoeia monograph integrated, इस सबको जो यूरोपियन फार्माकोपिया था उनके मोनोग्राफ को इंटीग्रेट कर दिया गया था, जोड़ लिया गया था। 2018 की बात करें तो 35 new monograph, 185 amended monograph, 4 new monograph on unlicensed formulations, 4 new monograph for herbal medicine, 6 new monograph for veterinary medicine. मतलब पुराना सब कुछ था ही, ये चीजें नहीं आ गई थी इसके अंदर। 2020 की बात करें, it has 4000 monograph including BP veterinary and all European pharmacopoeia, जिसे हम पीएचयूआर भी कहते हैं, ठीक है। 35 new monograph, 331 amended BP monograph, brief guide on how to use BP, BP को यूज कैसे किया जाएगा ये यहां पर इंट्रोडक्शन इसका हो गया था, ठीक है। All monographs from PH and UR, ठीक है, वो उसके सारे ले लिए गए थे। PHUR 10.1 and 10.2 were incorporated in this year, इस, this year, यानी कि 10.1 और 10.2 को भी इस साल इन्वॉल्व कर लिया गया था, कौन से, यूरोपियन फार्माकोपिया वाले को। अब बच्चे तुम लोग सोचते हो कि सर कितना क्या क्या याद कर लें, तो कौन कौन सी बीपी है ये तो है ही, फर्स्ट तो याद रखनी रखनी है। अब लेटेस्ट की बात जरूर याद रखेंगे, फर्स्ट और लेटेस्ट इन दो को तो बिल्कुल याद होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन उठने की संभावना यहां से सबसे ज्यादा है। तो लेटेस्ट की बात करें तो 2021 में आया है। The BP 2021 replaces the BP 2020 and became the legally effective since 1 January 2001, 2021। Date याद रखेंगे किस तारीख से वो लीगली इफेक्टिव हो गई थी। It include, इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं, इसके अंदर है 30 new BP, British Pharmacopoeia monograph and 20 new European Pharmacopoeia monograph, ये इसके अंदर नए ऐड हुए। 171 amended BP monograph, all monograph from European Pharmacopoeia 10 edition along with supplementary 10.1 and 10.2। European Pharmacopoeia के 10 एडिशन और साथ साथ में उसके सप्लीमेंट 10.1 10.2 को भी इंक्लूड कर लिया गया। यूरोपियन फार्माकोपिया के supplement 10.3, 10.4 and 10.5 incorporated in this year, ठीक है ना, ये तो पहले आ गए थे और ये वाले भी इस साल 10.5 तक इसके अंदर इंक्लूड कर लिए गए। Brief guide on how to use BP, ये तो पता होना चाहिए कि भाई सारी चीजों से यूज कैसे करें किसी किताब को। 8 new British Pharmacopoeia chemical reference substances BPCRS were also added. बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ठीक है। तो ये लेटेस्ट में ध्यान रखेंगे, तो ये लेटेस्ट में कहीं ना कहीं क्वेश्चन आ सकता है, what are the features, what are the features of, uh, British Pharmacopoeia 2020-21। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। तो ये बच्चों थोड़ा यहाँ पे मैंने कहा ना, थोड़ा सा बस देखो फार्माकोपिया क्लियर हो गया, बेसिक टर्म्स जो इसके अंदर बेसिक टर्म्स इस्तेमाल होते हैं वो सब क्लियर हो गया। अब फार्माकोपिया हर किसी की डेट थोड़ी सी अलग रहेंगी, जनरल बातें याद रखनी पड़ेंगी। क्लियर है यहाँ तक? तो BRITISH PHARMACOPOEIA हमारा यहाँ पर क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। अब हम लाते हैं वापस से अपना छोटा सा एक दो मिनट का पार्ट जिन बच्चों को पता है वो लोग ओके हैं, जिनको नहीं पता एक बार फिर सुन लें। माइंड Nurture app, ये तो यूट्यूब का चैनल है हमारे पास, इसका ऐप भी प्ले स्टोर पे आ गया है। ऐप से आपको फायदा क्या होने वाला है, ठीक है, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या डायरेक्ट प्ले स्टोर पे जाकर के माइंड Nurture क्या टाइप करेंगे, माइंड Nurture है ना, क्या टाइप करेंगे, माइंड Nurture, प्ले स्टोर पे टाइप करेंगे तो ऐप मेरा खुल के आ जाएगा। अब यूट्यूब पे और ऐप में कॉमन क्या है, दोनों में आपको क्या चीज कॉमन मिल जाएँगी, तो कॉमन आपको मिलने वाला है lectures and notes, lectures and notes, ठीक है ना। लेक्चर नोट्स यूट्यूब पे भी मिलेंगे। हर एक लेक्चर का ध्यान रखना, मेरे हर एक लेक्चर के नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है हर लेक्चर के। यूट्यूब का जो लेक्चर रहेगा उसके डिस्क्रिप्शन में नोट्स मिल जाएँगे तुमको, ठीक है। शुरुआत से देता आ रहा हूं तो उसको ऐप में भी डाला हुआ है। अच्छा, एक बेनिफिट तुमको और क्या मिलता है, यूट्यूब में लेक्चर सर्च करने पड़ते हैं, लेकिन अगर आप, अ, ऐप को परचेज कर लेते हैं तो वहां पे सारी चीज सीक्वेंस में रहती है। फार्मास्यूटिकल खोलोगे उसके आठ दस लेक्चर एक साथ सीक्वेंस में रहते हैं, वहां तुम्हें चीजों को ज्यादा सर्च करने की जरूरत नहीं पड़ती है। फिर तुम्हें क्या ऐप में एक्स्ट्रा क्या मिलने वाला है, ऐप में मिलने वाला है one marks question, two marks question, three marks question, five marks question, जो कि तुम्हारे किसमें आते हैं, डी फार्म एग्जाम में आते हैं, है ना। इनकी प्रैक्टिस करने की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से हैं। लाइव क्लास रहेगी बच्चों डाउट के लिए, जितने भी लेक्चर हो गए हैं उनको हम लोग एक डाउट के तौर पे लाइव क्लास लेंगे। लेक्चर आप लोग देख लोगे, उसमें जो जो डाउट रह जाएँगे उसको आप लोग नोट कर लोगे। मैं लाइव आऊंगा, उसको बाकायदा समझाऊंगा कि किस चीज को कैसे लेना है, जो भी दिक्कत आती है, जैसे भी दिक्कत आ रही है पढ़ने में, समझने में, वो सारी बातें हुआ करेंगी। एमसीक्यू जो कि D pharm and exit exam पर बेस्ड होंगे, उनकी ढेर सारी प्रैक्टिस होने वाली है, बहुत सारे एमसीक्यू देने वाला हूं मैं। अच्छा, जो ये वन मार्क्स वाले क्वेश्चन होते हैं डी फार्म वाले, इसके दो पैटर्न में आता है, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है। तो फिल इन द ब्लैंक्स ये रहे यहाँ पर। और बच्चों सबसे बड़ी बात जो तुमको यहाँ मिलने वाला है, routine test for D pharm and exit exam. एक रूटीन टेस्ट चलता रहेगा जिससे कि जब लास्ट तक जाते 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 ये नहीं रहेगा कि यार पिछला पढ़ा वो भूल गए। तो रूटीन टेस्ट का फॉर्मेट क्या रहेगा मैं बता दूं। जैसे मान लो चैप्टर वन का टेस्ट हो गया, फिर चैप्टर टू का टेस्ट हो गया, फिर जो अगला टेस्ट होगा वो वन प्लस टू का होगा, फिर मान लो चैप्टर थ्री का टेस्ट हो गया, फिर जो अगला टेस्ट होगा वो one plus two plus three का होगा। इस तरीके से हम हर बारी जितने चैप्टर कवर करते जाएंगे उनका टेस्ट साथ साथ में लेते जाएंगे। जो बच्चे हमारे साथ लग के चलेंगे तो वो तो मान के चलो निश्चिंत होकर पढ़ाई करेंगे, और करना पड़ेगा बेटा, ऑब्वियसली बात है, मैं तो यहाँ हूं, आप कहीं और हो, तो मैं आप लोगों का कान तो पकड़ के खींचूंगा नहीं कि चलो भाई पेपर पढ़ाई करो। तो अपने लिए फेथफुल रहना है आपको, क्योंकि ये आप अपने लिए कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद भी ऐप को लेकर के, किसी भी चीज को लेकर के, बहुत से बच्चों को डिस्क्रिप्शन में नोट्स नहीं मिलते, किसी भी चीज को कोई भी दिक्कत है, एनी टाइम, एनी टाइम मतलब ये नहीं कि रात में तुम तीन तीन चार चार बजे कॉल कर रहे हो। कोशिश ये क्या करो कि सवेरे आठ बजे से लेकर के रात को दस बजे तक, इस बीच में मेरे को कभी भी कोई दिक्कत आ रही है तो कॉल कर लो। क्लियर है? तो कर लोगे ना कॉल, कोई दिक्कत आएगी तो? और रिवीजन, बिना रिवीजन के पढ़ाई नहीं मानी जाती है। तो रिवीजन ही तुमको सिलेक्शन दिलवाएगा, तुम्हारी नैया पार लगवाएगा डी फार्म और exit exam में। तो रिवीजन करते रहें और पढ़ते रहें। All the best.